जय हिंद, जय भारत दोस्तों, आपका अपना channel electronics and mechanic study channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों हम आपको निमी क्वेश्चन बैंक की सीरीज करवा रहे हैं। अगर आपने दोस्तों हमारी प्रीवियस अगर वीडियो नहीं देखी है तो हमारी जो प्लेलिस्ट बनी वहां जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। अगर दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और वीडियो को स्किप ना करें, पूरा देखें। तो चलते हैं दोस्तों अपने सीधे प्रश्न पर। पहला प्रश्न दिया गया है, बी आई एस के अनुसार एकल चरण घरेलू वायरिंग में तांबा अर्थ निरंतरता कंडक्टर का न्यूनतम आकार क्या है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों है हमारा है ऑप्शन नंबर डी, मतलब 1.5 स्क्वायर मिलीमीटर होता है। अगला प्रश्न दिया गया, मौजूदा अर्थ संयोजन में अर्थ प्रतिरोध मान को कम करने के लिए किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर बी, धरती के गड्ढों में हमेशा गीला स्थिति में रखना। अगला प्रश्न दिया गया है, अर्थ प्रतिरोध परीक्षक का उपयोग करके अर्थ के प्रतिरोध को मापने के लिए एसी की आवश्यकता क्यों होती है? तो चार ऑप्शन दिए गए, राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, विद्युत अपघट्य और विद्युत वाहक बल को हटाना। अगला प्रश्न दिया गया, एसी एकल फेज वायरिंग परिपथ में वोल्टेज पाथ को निकालने का सूत्र क्या है? तो दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वोल्टेज पाथ बराबर I R volt. अगला प्रश्न दिया गया, आई ई नियमों के अनुसार पावर उप परिपथ के लिए अधिकतम अनुमेय भार क्या है? तो चार ऑप्शन में से राइट है हमारा ऑप्शन नंबर डी, 3000 वाट। अगला प्रश्न दिया गया है कि उपभोक्ता मुख्य बोर्ड में सेवा संयोजन आपूर्ति किस स्थान से जुड़ी होती है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी, ऊर्जा मापी। तो दोस्तों आपके सामने एक डायग्राम दिया, घरेलू वायरिंग स्थापना में परीक्षण का प्रकार बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है वो हमारा होगा चार ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर ए, यानी ध्रुवता जांच।
अगला प्रश्न दिया, घरेलू वायरिंग स्थापना में अनुमत रिसाव वर्तमान क्या है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट है ऑप्शन नंबर डी, एक बटा पाँच हजार इंटू पूर्ण भार धारा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। अगला प्रश्न दिया गया है, विविधता गुणांक की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न दिया गया है, नए घरेलू वायरिंग स्थापना का परीक्षण करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों है हमारा ऑप्शन नंबर बी, मेगर। अगला प्रश्न दिया गया है, वायरिंग स्थापना में परीक्षण का प्रकार क्या है? तो आपके सामने ये चार ऑप्शन है, इनमें से बताना आपको राइट कौन सा है। ये डायग्राम दिया गया, इसका जो करेक्ट आंसर कौन सा दोस्तों जल्दी से बता। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी चालकों एवं भूमि के मध्य कुचालक प्रतिरोध जांचना। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, सिस्टम अर्थिंग कहाँ किया जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी जनरेटिंग स्टेशन। अगला प्रश्न दिया गया है, मेगर का उपयोग करके क्या परीक्षण किया जाना है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कुचालक प्रतिरोध परीक्षण। अगला प्रश्न दिया गया है कि घरेलू वायरिंग सर्किट में लैंप चमक कम और मोटर धीमी गति से चलने का क्या कारण है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उच्च मान श्रेणी परिपथ दोष। अगला प्रश्न दिया गया है कि सिस्टम अर्थिंग को किस वायरिंग स्थापना के लिए किया जाना है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो हमारा जो राइट है ऑप्शन नंबर ए, उपकेंद्र। अगला प्रश्न दिया गया, पृथ्वी प्रतिरोध माप की कौन सी विधि सचित्र है? तो आपके सामने चित्र दिया गया, इसका नाम बताना है। तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा दोस्तों जल्दी से बताएं। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी विभव का पतन।
अगला प्रश्न दिया गया, आई ई नियम के अनुसार उदासीन संयोजन में हार्मोनिक विकृतियों को कैसे नियंत्रित किया जाना चाहिए? तो चार ऑप्शन में से आपको बताना है राइट कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों वो है हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि प्रतिबाधा के माध्यम से कमाई। अगला प्रश्न है हमारा कि अर्ध प्रतिरोध परीक्षक में धारा उत्क्रमक का कार्य क्या है? तो चार ऑप्शन दिए आपके सामने, राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि डीसी आपूर्ति को एसी आपूर्ति में बदलना। अगला प्रश्न दिया, गुथे हुए कंडक्टर का ठोस कंडक्टर की तुलना में क्या फायदा है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट है हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी अधिक लचीला। अगला प्रश्न है हमारा, पृथ्वी के प्रतिरोध को कैसे कम किया जा सकता है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट है हमारा ऑप्शन नंबर ए, दोहरी अर्थिंग प्रदान करना। अगला प्रश्न दिया गया, पृथ्वी प्रतिरोध को मापने के लिए इलेक्ट्रोड को एसी की आपूर्ति करने का क्या कारण है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो हमारा जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी विद्युत अपघट्य विद्युत वाहक बल को हटाना। अगला प्रश्न दिया गया, मेगर उपयोग में नहीं है फिर भी क्यों सूचक पैमाना शून्य पर स्थिर नहीं है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट है हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी यह बलाघूर्ण को नियंत्रित नहीं कर रहा है। अगला प्रश्न दिया गया है कि पृथ्वी प्रतिरोध परीक्षक में ओम मीटर सुई के विक्षेपण किसके अनुपातिक है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो हमारा जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी दो कुंडलियों में धारा का अनुपात। अगला प्रश्न है, पृथ्वी प्रतिरोध परीक्षक किस सिद्धांत पर काम करता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से आपको बताना करेक्ट कौन सा है। तो राइट है हमारा ऑप्शन नंबर सी, विभव पात विधि। अगला प्रश्न दिया गया है, उपकरण अर्थिंग की तुलना में सिस्टम अर्थिंग अलग क्यों है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी, यानी यह धारावाहक चालकों से संबंधित है। अगला प्रश्न दिया गया है, यदि किसी व्यक्ति को 20 मिली एम्पियर धारा का झटका प्राप्त होता है तो क्या प्रभाव पड़ता है? तो चार ऑप्शन से राइट कौन सा है?
तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दर्दनाक झटका लगता है। अगला प्रश्न दिया गया है, एमसीबी के किस विद्युत उपकरण एल श्रेणी का उपयोग किया जाता है? तो राइट कौन सा दोस्तों, जल्दी से बताएं। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गीजर। अगला प्रश्न दिया गया है, डेड लघु वायरिंग इंस्टॉलेशन में मेगर क्या पड़ रहा है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट है ऑप्शन नंबर ए, यानी जीरो मेगा ओम। अगला प्रश्न दिया गया है कि दैदीप्यमान तीव्रता की एसआई इकाई क्या है, यानी ल्यूमिनस की इंटेंसिटी की इकाई पूछी गई है। तो राइट आंसर कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कैंडला। अगला प्रश्न दिया गया, तंतु लैंप का कार्यकारी तापमान कितना होता है? तो चार ऑप्शन है, इनमें से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, तेईस सौ सेंटीग्रेड होता है। अगला प्रश्न है, ट्यूब लैंप में टंगस्टन इलेक्ट्रोड को किस पदार्थ से लेपित किया जाता है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी बेरियम तथा स्ट्रेसियम ऑक्साइड। अगला प्रश्न दिया गया है, एम बी प्रकार के उच्च दाब पारा वाष्प लैंप किस स्थिति में संचालित किए जाते हैं? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट है ऑप्शन नंबर डी, कोई भी स्थिति। अगला प्रश्न दिया गया, उच्च दाब सोडियम वाष्प लैंप परिपथ में लीक ट्रांसफार्मर का क्या कार्य है? तो चार ऑप्शन में से आपको बताना राइट कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर डी, प्रारंभ में उच्च वोल्टेज को देना। अगला प्रश्न दिया गया है कि औद्योगिक दो ट्यूब लाइट फिटिंग में स्ट्रोबोस्कोपिक प्रभाव कैसे कम होता है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी संधारित्र को एक ट्यूबलाइट के श्रेणी में संयोजित करना। अगला प्रश्न दिया गया है कि फ्लैशर की वर्तमान वहन क्षमता क्या है यदि प्रत्येक पंक्ति में करंट अगर 100 एम्पियर है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना राइट कौन सा है।
तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 300 मिली एम्पियर। अगला प्रश्न देगा, समतल सतह में प्रकाश के प्रभाव को कौन सा शब्द संदर्भित करता है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी इल्यूमिनेंस। अगला प्रश्न है हमारा, उच्च दबाव सोडियम वाष्प लैंप सर्किट में चिंगारी देने वाले उद्देश्य क्या हैं? तो चार ऑप्शन में सर राइट कौन सा दोस्तों, जल्दी से बताएं। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी शुरू करने पर उच्च वोल्टेज पल्स उत्पन्न करता है। अगला प्रश्न दिएगा, किस प्रकार का प्रकाश फिटिंग डिजाइन चकाचौंध से मुक्त है? तो चार ऑप्शन में सर राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर बी अर्ध अप्रत्यक्ष प्रकार। अगला प्रश्न है हमारा, उच्च दाब धातु हेलाइड लैंप की बाहरी ट्यूब बोरोसिलिकेट ग्लास से क्यों होती है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी लैंप से पराबैंगनी विकिरण को कम करे। अगला प्रश्न दिया गया है, प्रति यूनिट ठोस कोण पर प्रकाश स्रोत द्वारा दी गई चमकदार प्रभाव को क्या कहते हैं? तो चार ऑप्शन में से आपको बताना है राइट आंसर कौन सा है। तो राइट आंसर है दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी चमकदार तीव्रता। अगला प्रश्न दिया गया, चमकदार प्रवाह की इकाई क्या है? तो चार ऑप्शन में सर राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी ल्यूमेन। अगला प्रश्न दिया गया, चमकदार दक्षता की इकाई क्या है? तो चार ऑप्शन में सर राइट कौन सा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी ल्यूमेन पर वॉट. अगला प्रश्न दिया गया, वैक्यूम बल्ब में वाष्पीकरण की दर कम कैसे होती है? तो चार ऑप्शन में सर राइट कौन सा है? तो राइट है हमारा ऑप्शन नंबर ए अक्रिय गैस भरना। अगला प्रश्न दिया गया है, कुंडलित कुंडली लैंप का मुख्य लाभ क्या है? तो चार ऑप्शन में सर राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी उच्च प्रकाश उत्पादन।
अगला प्रश्न दिया गया, परावर्तक का नाम क्या है? तो इसका नाम बताना है। तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट है हमारा ऑप्शन नंबर सी, परवलयिक प्रकार। अगला प्रश्न दिया गया है, प्रकाश का नाम क्या है? तो इसका नाम बताना है। तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, स्पॉट लाइट बोलते हैं इसे। अगला प्रश्न दिया गया है, कौन सा उपकरण चिंगारी वोल्टेज प्रदान करता है और एक एच पी एस वी दीपक में चौक के रूप में कार्य करता है? तो राइट कौन सा है चार ऑप्शन में से? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रिसाव ट्रांसफार्मर। अगला प्रश्न दिया गया, लैंप का क्या नाम है? तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है वो है हमारा option number D, M A प्रकार एच पी एम बी दीपक। अगला प्रश्न दिया गया है, फ्लड और औद्योगिक प्रकाश व्यवस्था के लिए किस प्रकार की प्रकाश व्यवस्था का उपयोग किया जाता है? तो राइट कौन सा चार ऑप्शन में से? तो राइट है हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी प्रत्यक्ष प्रकाश। अगला प्रश्न है कि कोल्ड कैथोड लैंप कौन सा है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से राइट कौन सा है? तो राइट है हमारा ऑप्शन नंबर बी, नियान संकेत दीपक। अगला प्रश्न है हमारा, एक संकेतक उपकरण में पॉइंटर को शून्य स्थिति से स्थानांतरित करने के लिए किस बल की आवश्यकता होती है? तो चार ऑप्शन दिए, आपको बताना है करेक्ट कौन सा है। तो right answer option number B, यानी विचलन बल। अगला प्रश्न दिया गया है, गुरुत्वाकर्षण नियंत्रण के साथ प्रदान किए गए उपकरण का उपयोग करने की स्थिति कौन सी है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी ऊर्ध्वाधर स्थिति। अगला प्रश्न दिया गया है, पैमाने का नाम बताना है। तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा है जल्दी से बता। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसे बोलते हैं गैर रेखीय पैमाना। अगला प्रश्न दिया गया है, इंस्ट्रूमेंट रीडिंग की गलत स्थिति के कारण कौन सी त्रुटि होती है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी उपकरण त्रुटि। अगला प्रश्न दिया गया है, एक ओम और एक ओम से नीचे प्रतिरोध मान को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी सन टाइप ओम मीटर।
अगला प्रश्न दिया गया, उन्नत मेगा ओम मीटर में प्रदान किए गए तीसरे सिरे का उद्देश्य क्या है? तो चार ऑप्शन में सर राइट कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी दोलन के बिना सटीक रीडिंग प्राप्त करें। अगला प्रश्न दिया गया, शंट प्रतिरोध सामग्री का नाम क्या है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है इसका करेक्ट कौन सा है। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी इसे बोलते हैं मैंगानिन। अगला प्रश्न दिया गया है, चल कुंडली मीटर के एक समान पैमाने पर होने का क्या कारण है? तो चार ऑप्शन में सर राइट कौन सा है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी इसे बोलते हैं विचलन बल आघूर्ण धारा के अनुपातिक है। अगला प्रश्न दिया गया, यदि ऊर्जा मीटर डिस्क बिना किसी लोड के लगातार घूमती है तो कौन सी त्रुटि है? तो चार ऑप्शन में सर राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर हमारा डी इज राइट आंसर, रेंगने की त्रुटि। तो दोस्तों ये हमारा पार्ट इस कंप्लीट होता है। आपको मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।